क्या आपने कभी सोचा है कि जो हमारी बोड़ी है वो पूरी तरह से डेवलप कैसे हुई है और किस-किस और्गन से बनी, किस-किस मसल से बनी और किस तरह से यह हमारी बोड़ी जो है पूरी डेवलप होके अभी हमारी लाइफ टाइम में जी रही है अगर आपको इनी के बारे में जानना है तो यूडियों के एंटर ज़रूर बने रहे हमारी बोड़ी इतनी complicated और इतनी ultra structure में बनी होती है कि उससे define करना बहुत complicated हो जाता है जब भी हमारा जन्म होता है जब हम चोटे होते है तब हमारे बोड़ी में अलग अलग तरके body organs डेवलोप हो चुके होते है और वो कम मातरा में होते है जैसे हमारी growth होती जाती है हम जैसे बड़े होते जाते है तब हमारे उसमें और अलग तरके organs बड़ी तेजी से बढ़ते ह जैसे जैसे हमारा खानपान चेंज होता है उस हिसाब से हमारी बोड़ी और बोड़ी की ग्रोथ होती है लेकिन क्या आपने कभी सोचाएगी है जो बोड़ी ग्रोथ होती है वो किस तरह से होती है और इसमें जो cells होते हैं, जो कि छोटे-छोटे cells होते हैं, वो किस तरह से काम करते हैं, और किस तरह से बढ़ते हैं, तो चलिए जानते हैं, हमारी जो पूरी body है, वो एक cells से बनी होते हैं, जी हाँ, हमारी जो body है, वो एक cells से बनी होते हैं, जी हाँ, और हजारों cells के बाद कु के सेल्स उसके बाद मसल्स और उसके बाद body organs ट्रियेट होते हैं और हमारी body development हो जाती है और यह growth अपने हिसाब से अपने age के हनुसार step by step बढ़ती रहती है और समय बाद हमारी body growth कुछ restriction में आंके रुख जाती है और उसके बाद अगर इसके बारे में अगर आप लोगों को कोई डाउट भी होए वो मुझे कमेट करके पूछ सकते हैं और यह वीडियो कैसा लगा वो मुझे कमेट करके जरूरू बताना अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना तो मिलते हैं अग